आपको साहित्य, संस्कृति और कला प्रेमी भी कहा जाता है। आपका malwa utsav पूरे दुनिया में मशहूर है। malwa utsav का ख्याल आपके मन में कैसे आया?
और मैं अक्सर सुना करता था कि हमारे जो युवा हैं उनके ऊपर ये इस प्रकार वेस्टर्न कल्चर का प्रभाव धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। मुझे लगता है हम उसको दोष दें कि वेस्टर्न कल्चर का प्रभाव हमारे युवा पीढ़ी पे पड़ रहा है। उससे अच्छा ये है कि हमारी जो संस्कृति है, हमारा जो कल्चर है, उसको बढ़ावा दें।
जी।
और उसी को देख के हुए हमने एक एनजीओ बनाया और एनजीओ में हमने ये तय किया कि हर महीने एक कार्यक्रम करेंगे हमारी भारतीय कला और संस्कृति को लेके, और वो हम नई पीढ़ी के पास ले जाएंगे। तो मुझे इस बात की खुशी है कि हमने वो बाईस साल पहले वो एनजीओ बनाया और उसमें हर महीने अभी भी हम एक कार्यक्रम करते हैं, कोई ना कोई कार्यक्रम करते हैं। लेकिन इन सब कार्यक्रमों में तीन चार कार्यक्रम हमारे बहुत प्रमुख रहते हैं। उसमें एक संध्या मांडना रहती है, जो कुंवारी लड़की हमारे मालवा और निमाड़ में मांडती है, और वो इसलिए प्रचलन में गांव में था और शहर में विलुप्त हो गया था। तो हमको ऐसा लग रहा था कि नई युवा पीढ़ी को जानकारी मिलनी चाहिए इसका महत्व क्या है। तो हमने संध्या प्रतियोगिता की। hadtalika teej एक होती है, वो hadtalika teej में हमारी जो महिलाएं, माता बहनें, वो निर्जल उपवास रखती हैं तीज के दिन, और हज़ारों की संख्या में वो हमारा एक इंदौर में राजवाड़ा है, वहाँ इकट्ठे होती है। तो मुझे इस बात की खुशी है कि पिछले सत्रह अठारह सालों से हम वहाँ पर जो शहर का मेन स्थान है, मुख्य जगह है राजवाड़ा, वहाँ पर hadtalika teej की भजन संध्या करते हैं। और जो दस बजे हम भजन संध्या शुरू करते हैं, सुबह पाँच बजे तक करते हैं। हज़ारों महिलाएं थिरकती है, सिर्फ महिलाओं महिलाओं का रहता है, वहाँ महिला पुलिस रहती है, कार्यकर्ता हमारे महिला रहते हैं, चारों तरफ महिला रात भर भजन संध्या पे नाचती रहती है। तो ये इस प्रकार के उत्सव पूरे देश में फेमस हुए। और जहाँ तक आप malwa utsav की बात कर रहे हैं, ये malwa utsav वो है कि लोक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए। हमने देखा होगा कि बड़े-बड़े कलाकारों को तो बहुत स्टेज मिल जाता है, लेकिन जो इंटीरियर में हमारे कलाकार हैं, जो लोक कलाकार हैं, उनको बड़ा प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है।
जी। जी। जी।
हमने निर्णय लिया कि पूरे देश भर के इस बार इस प्रकार के जो फोक डांस करते हैं, क्योंकि बाकी डांस होते हैं, फोक डांस कहीं ना कहीं विलुप्त होते जा रहे हैं। तो हमने ये तय किया कि हर स्टेट के फोक डांस हम परफॉर्म करेंगे, ताकि एक स्टेट का आदमी दूसरी स्टेट को देखे और दूसरी स्टेट का आदमी पहले स्टेट को देखे। इस प्रकार अभी तक हमने लगभग बीस सालों में लगभग हजारों कलाकारों को हम बुलाते हैं और वो एक दूसरे का परफॉर्म करते हैं।
कश्मीर के भी कलाकार आते हैं, वो अपनी लोक कला प्रस्तुत करते हैं, तो केरला के भी कलाकार आते हैं, गुजरात के भी आते हैं, तो मणिपुर, मिजोरम, बंगाल के भी आते हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र के भी कलाकार आते हैं। तो एक प्लेटफॉर्म पर पूरे सात दिन तक लोक कलाकारों का एक कुंभ लगा रहता है।
सात दिन।
सात दिन। और मुझे बताते हुए खुशी रहती है, हर दिन एक लाख लोग देखने आते हैं। तो ये malwa utsav एक लोक कलाकारों का बड़ा कुंभ है, कलाकारों का, और इसकी प्रतीक्षा पूरे मध्य प्रदेश में नहीं पूरे देश में रहती है। कलाकारों का ऐसा मानना है कि हम जब इस प्लेटफॉर्म पे परफॉर्म करने जाते हैं तो हमारा एक नया फ्लेवर मिलता है, पूरे देश विदेश में हम उस बात को कहते हैं। तो मालवा हमारा रीजन है, इंदौर को मालवा रीजन बोलते हैं। उस रीजन में malwa utsav में हर कला और संस्कृति को एक ही प्लेटफॉर्म पे ले आते हैं। तो वो बीस सालों से लगातार हुआ है और उसमें हमको बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड भी मिले हैं अलग अलग क्षेत्रों में। ये बात खुशी है कि सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में काम करते हुए नौ वर्ल्ड रिकॉर्ड मिले हैं, तो ये एक अपने आप में बड़ी बात है।
ये तो हमने shankar lalwani जी के व्यक्तित्व का अलग पहलू आज सुना, जहां वह इंदौर के विकास के भागीदार भी हैं, तो वहीं जनता को, समाज को अपनी रूट्स के साथ बांधे रखना भी उन्होंने अपने कार्य का एक लक्ष्य बना लिया है। ये अभी आपने बताया हमें कि आपने अलग-अलग क्षेत्रों में नौ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं और आपको अवार्ड्स मिले हैं। हम उत्सुक हैं ये जानने के लिए कौन से कार्यों के लिए आपको वर्ल्ड रिकॉर्ड अवार्ड्स मिले।
मेरी मेरी रुचि रहती है कुछ नया करने की और उस क्रिएटिव क्रिएटिव और मुझे इंदौर में कुछ भी नया करने की बहुत इच्छा रहती है।
जी, क्रिएटिव माइंड जो बीटेक का है।
और उसी को ध्यान में रखते हुए हमने अलग अलग रिकॉर्ड बनाए हैं। जैसा मैंने बोला कि malwa utsav में तो एक बार हमने एक ही दिन में बीस राज्यों के, बीस स्टेट के कलाकार, उनको एक बड़ा प्लेटफॉर्म बनाया और सबको एक सेक्शन दे दिया और एक साथ एक घंटे तक वो अपनी कला का प्रदर्शन कर रहे थे। तो एक स्टेज पर साढ़े छः सौ कलाकार, इतना बड़ा स्टेज बनाया था, वो अपनी कला प्रस्तुत कर रहे थे कंटिन्यूअस में। तो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना कि एक ही स्टेज पर साढ़े छः सौ कलाकार और वो अपनी कला का प्रदर्शन कर रहे हैं एक साथ, तो ये अपने आप में एक रिकॉर्ड था। हाँ, तो इतना बड़ा स्टेज बनाया और वर्ल्ड रिकॉर्ड के लोग आए, उन्होंने रिकॉर्ड की, हम नंबर्स कलाकारों के किए, हमने अलग अलग टोलियाँ खड़ी कर दी कलाकारों की। अब बीस बाईस स्टेट के कलाकार एक साथ परफॉर्म कर, वो अपनी कला अपने वाद्य लेके आते हैं और अपने उसकी प्रस्तुति अलग अलग होती है, तो उन्होंने किस प्रकार सिंक्रोनाइज किया होगा, तो एक अपने आप बड़ी उपलब्धि थी, उसकी बहुत तैयारी करी। तो एक वो था, एक रिकॉर्ड हमको मिला कि हमने मांडने मंडवाए, हमारे जो एक पेंटिंग रहती है उसको एक दीवार पर पूरे मांडने एक साथ बनवाए। एक संध्या प्रतियोगिता रहती है जो बालिकाएं करती है, कुंवारी बालिकाएं, लड़की है, उनकी एक प्रतियोगिता रखी, तो एक साथ चार सौ बालिकाओं ने उस क्षेत्र में एक घंटे में पूरी दीवार पे वो संध्या मांड दी। तो इस प्रकार अलग अलग हमने तिरंगा यात्रा निकाली थी जिसमें पूरे देश में रिकॉर्ड है, बारह किलोमीटर का तिरंगा लेके हम चले थे। हमने शुरुआत करी थी, दस हज़ार से ज़्यादा लोग उसमें इन्वॉल्व हुए थे। आर्मी के लोग भी थे, बीएसएफ के लोग भी थे, हर समाज के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई के अलावा हर जाति धर्म के लोग थे। वो अपने अपने सेक्शन में अब आ रहे थे, ग्रुप के साथ वो आगे बढ़ रहे थे, उनके साथ उनकी झांकियाँ चल रही थी। तो ये एक ऐसा दृश्य था कि जो इंदौर के लोग कभी भूलते नहीं हैं।
बढ़िया बढ़िया।
एक चौबीस घंटे हमने सुगम संगीत का कार्यक्रम किया था। आज सुबह सात बजे शुरू किया तो दूसरे दिन सात बजे तक चला। तो ये संगीत संगीत कंटिन्यू, उसमें कलाकार एक प्रस्तुति दे रहा था, फिर दूसरा आ रहा था।
सो संगीत कंटिन्यू।
तो वो चौबीस घंटे जो चला, प्लेटफॉर्म एक ही था, ऑर्केस्ट्रा थी, ऑर्केस्ट्रा के लोग तीन तीन घंटे में बदल रहे थे, कलाकार आ रहा था अपनी दो प्रस्तुति देके फिर जा रहा था, फिर दूसरा कलाकार आ रहा था। तो हमने सभी कलाकार जितने भी थे इंदौर के गायक, उनको एक माला में पिरोया था, उन्हें चौबीस घंटे लगातार गाते रहे थे।
अरे वाह, ये तो बड़ी इनोवेटिव मतलब चीज़ें आप करते आ रहे हैं, शायद इसीलिए जनमानस आपके साथ ज़्यादा जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल जी, बिल्कुल करते हैं जी। वो भी एक कारण है कि लोग इस बहाने भी जुड़े रहते हैं, कला और संस्कृति के लोग भी साथ में जुड़े हुए हैं, राजनीति के लोग जुड़े हैं, समाज के लोग जुड़े हैं, कला संस्कृति के लोग भी जुड़े हुए हैं। अभी हाल ही में केंद्र की सरकार ने जो आरक्षण को लेके दस परसेंट इकोनॉमिकल बैकवर्ड, यानी बिना किसी आरक्षण को डिस्टर्ब किए, S C S T O B C इसके किसी भी आरक्षण को डिस्टर्ब नहीं किया, और जो हमारे आर्थिक रूप से कमज़ोर है, इकोनॉमिकल बैकवर्ड, उनके लिए उन्होंने दस परसेंट आरक्षण किया। और वो उसमें उसको लेके चाहे मेडिकल कॉलेज हो, चाहे इंजीनियरिंग कॉलेज हो या दूसरे आई I am हो, उसमें दस परसेंट सीटें बढ़ाई और हर क्षेत्र में रिजर्वेशन जो दस परसेंट इकोनॉमिकल बैकग्राउंड के लोग हैं उनके लिए बनाई। तो ये जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चे हैं या लोग हैं, उनके लिए जब ये काम हुआ तो हमारे इंदौर में एक युवाओं में बहुत अच्छा एक सकारात्मक माहौल था कि modi जी ने इतना बड़ा काम हमारे लिए किया है। तो जब हम मैं, मैं युवाओं के बीच में भी कभी-कभी रहता हूँ, जब कॉलेज में जाता हूँ, इंजीनियर हूँ तो कभी-कभी लेक्चर देने भी जाता हूँ, तो वहाँ युवाओं ने बोला कि modi जी की सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है। तो मैंने कहा आप उनको थैंक्स बोलो। तो फिर हम जब ग्रुप में बैठे तो उन्होंने उनमें से किसी ने सुझाव दिया कि हम कैंपेनिंग चला रहे हैं थैंक्स की, modi जी को धन्यवाद देने के लिए कि आपने इतना अच्छा हमारे लिए काम किया। जब वो बात धीरे धीरे फैली तो ऐसा लगा कि उसको हम पूरे शहर को इसमें इन्वॉल्व कर सकते हैं। और मुझे इस बात की खुशी है कि हमने एक पंद्रह दिन का कैंपेन प्लान करके चलाया। उसमें सभी वर्ग के लोग थे, सभी जाति, क्योंकि इकोनॉमिकल बैकग्राउंड में ऐसा नहीं है कि हिंदू हो या मुस्लिम हो या सिख हो, सभी ने सहयोग किया। और उसमें एक लाख सिग्नेचर थैंक्स के पंद्रह दिन में एक लाख, फिर वो हमने माननीय modi जी को दिया और modi जी को भी बहुत अच्छा लगा कि उनकी चर्चा उन्होंने पार्लियामेंट बोर्ड में भी की कि इस प्रकार का इंदौर में काम हुआ है।
एक लाख।
तो ये कि ऐसा क्रिएटिव काम था जिसमें अगर कोई अच्छा काम करता है तो हमको धन्यवाद देना चाहिए। तो पंद्रह दिन में एक लाख सिग्नेचर करके जब उनको दिए तो उसका भी एक रिकॉर्ड बना कि एक लाख सिग्नेचर उतने कम समय में इंदौर के एक शहर में हुआ, तो वो भी एक रिकॉर्ड बना था।
जी।